हेलो एवरीबॉडी, मैं DR.TOFIQUE HUSSAIN, associate professor in higher education. आज हम MALAVJANPADA के विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि 326 ईसा पूर्व में जब सिकंदर का पंजाब पे आक्रमण हुआ तो दक्षिणी पंजाब में में रहने वाली कई जो आयुधजीवी जातियाँ थी, जिसमें योधे है, मालव है, अर्जुनायन है, वो प्रमुख थी। ये जातियाँ हैं वो दक्षिणी पंजाब के एरिए को, क्षेत्र को छोड़ कर के है वो राजस्थान के जो विभिन्न भाग हैं उनमें आकर के बस जाती है तो और वहाँ अपना साम्राज्य स्थापित करती है। तो उन जो जो सिकंदर के आक्रमणों से अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए जो राजस्थान में जो जातियाँ आई, उन जातियों में मालव जाति है का प्रमुख स्थान था, जिसकी हम अब चर्चा करेंगे। तो मालव जाति है वो <coughs> राजस्थान के जो हम कह सकते हैं कि भारत की एक प्राचीन जाति मानी जाती है, और क्योंकि इसकी प्राचीनता <coughs> इस बात से प्रमाणित होती है कि पाणिनि ने अपने अष्टाध्यायी में मालवों को एक, मालव जाति को एक प्रकार से एक आयुधजीवी जाति की संज्ञा दी है। अर्थात जो एक सैनिक वृत्ति की थी, जो युद्ध के द्वारा ही अपना जीवन यापन करती थी। उसी प्रकार महाभारत में भी जो मालव जाति का वो उल्लेख मिलता है। तो महाभारत के अंदर ये <coughs> उल्लेख मिलता है कि चौथी जो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में जो सिकंदर का या तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में जो सिकंदर का आक्रमण हुआ, उस समय जो मालव जाति है वो रावी और चिनाब नदियों के संगम के उत्तरी भाग के अंदर है वो निवास करती थी। तो ये जो सिकंदर के जो आक्रमण हुआ, तो ऐसी स्थिति में सिकंदर का जब आक्रमण हुआ तो ऐसी स्थिति में मालव जाति क्योंकि एक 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 सूरवीर जाति थी, तो उसने सिकंदर के आक्रमण का <coughs> सॉरी सिकंदर के आक्रमण का जो है वो विरोध करने का निश्चय किया और इसके लिए उसने अपने जो पड़ोसी शूद्रक है उनके साथ वो गठबंधन करने का प्रयास किया और वो गठबंधन करने जा ही रहे थे, लेकिन उससे पहले ही है वो यूनानी इतिहासकार कर्टियस ये उल्लेख करते हैं कि जो सिकंदर की जो सेना है उन्होंने मालवों पर आक्रमण कर दिया और लेकिन मालवों मालव है वो सिकंदर के आक्रमण से से भयभीत नहीं हुए और उन्होंने सिकंदर के आक्रमण का डटकर मुकाबला किया और सिकंदर की सेना के छक्के छुड़ा दिए और सिकंदर इसमें सिकंदर है वो भी घायल हो गया। तो ऐसी स्थिति में जब सिकंदर घायल हो गया तो सिकंदर के जो सैनिक है वो काफ़ी क्रोधित हो जाते हैं और ऐसी स्थिति के अंदर वो एक तरह से मालवों पर है वो काफ़ी नरसंहार करते हैं और नरसंहार वो युद्ध के नियमों का पालन न करते हुए यहाँ की जो जो छोटे बच्चे हैं, वृद्ध हैं और महिलाएँ हैं, उनको भी मौत के घाट उतार देते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब मालव जो कि अपनी स्वतंत्रता के, के लिए है वो एक तरह से प्रसिद्ध माने जाते थे। वो सिकंदर के आक्रमणों से आक्रांत होकर के है वो एक प्रकार से है वो राजस्थान के ओर पलायन करते हैं। और राजस्थान का जो अजमेर है और जो हम कहें कि जो टोंक है और जो मेवाड़ का जो मध्यवर्ती प्रदेश है वहाँ आकर के है वो ये बस जाते हैं, स्थायी रूप में यहाँ आकर के बस जाते हैं। तो राजस्थान के अंदर है वो राजस्थान का जो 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 अजमेर मेवाड़, अजमेर टोंक और जो मेवाड़ का जो मध्यवर्ती एरिया है वहाँ आकर के अपना साम्राज्य स्थापित करते हैं। और इनके जो सिक्के हैं उसके आधार पर यह अनुमान लगाया जाता है कि 150 ईसा पूर्व के आसपास स्थायी रूप से बसे, क्योंकि इस एरिया के अंदर है वो जो प्रसिद्ध जो मुद्रा विशेषज्ञ रेप्सन है उनको यहाँ 150 ईसा पूर्व के मालव सिक्के प्राप्त हुए हैं। तो उन सिक्कों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि या विद्वान ये ये अनुमान लगाते हैं कि 150 ईसा पूर्व के आसपास है वो मालव है वो दक्षिणी जो आपका पंजाब उसको छोड़ करके है वो यहाँ स्थापित हो जाते हैं। तो मालव के विषय में जानने के मालवों के विषय में जानने का एक महत्वपूर्ण स्रोत साहित्यिक साक्ष्य तो है पाणिनि का अष्टाध्यायी और जो <coughs> महाभारत जैसे साक्ष्य तो हैं। इसके अलावा जो इस क्षेत्र में जो प्रभूत मात्रा में जो मालव सिक्के मिले हैं उनसे भी हमें मालवों के बारे में जानने के बारे में जानकारी मिलती है, क्योंकि मालवों के पंजाब में कोई भी सिक्का नहीं मिलता है, जबकि राजस्थान के अंदर बहुतायत में सिक्के मिलते हैं। राजस्थान के अंदर जो टोंक का रेंड एरिया है वहाँ पर जो मालव सिक्के मिलते हैं और उनमें जो मालवा नाम जे है वो अंकित हमें मिलता है। इससे स्पष्ट होता है कि मालव ने इस क्षेत्र पर वो विजय प्राप्त की और मालवों ने वो अपनी राजधानी है वो नगर को बनाया और नगर को है वो करकोट भी कहा जाता है, जो कि टोंक से 40 किलोमीटर दूर है, वो दक्षिण पूर्व के अंदर अवस्थित है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि जो मालव सिक्के है उसके आधार पर जानकारी मिलती है कि मालवों ने है वो अजमेर टोंक जैसे एरिया है, मेवाड़ का मध्यवर्ती एरिया में अपना शासन स्थापित किया और उन्होंने नगर को या करकोट को अपनी राजधानी बनाया। तो प्रसिद्ध पुरातत्वविद एक कार्लाइल है, उस कार्लाइल ने क्या किया कि जो आपका जो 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 आपका करकोट नगर जो राजधानी बनाया था, जिसको वर्तमान के अंदर जो आपका उनियारा क्षेत्र, टोंक जिले का उनियारा क्षेत्र माना जाता है, तो वहाँ का वहाँ पर कार्लाइल ने क्या है कि एक चार वर्ग मील का क्षेत्र पर के एरिया के अंदर है वो एक एक तरह से उत्खनन किया और वहाँ पर कार्लाइल को छः हज़ार जो है वो तांबे के सिक्के मिले। तो रेप्सन है वो इन सिक्कों के आधार पर है, ये ये कहते हैं कि ये जो सिक्के हैं इन सिक्कों पर है वो वो मालवा नाम है और मालवा नाम जे है वो अंकित मिलता है और कुछ मालव सेनापतियों के नाम भी मिलते हैं। तो इसके आधार पर ये ये कहा जाता है कि जो मालव है उन्होंने एक प्रकार से लंबे समय तक है वो अपनी लोकतांत्रिक जो परंपराएँ हैं उसको जारी रखा, क्योंकि शासकों के नाम नहीं मिलते, उनके सेनापतियों के नाम इसमें मिलते हैं और किसी शासक का नाम सिक्कों पर नहीं मिलता है। तो इस इन सिक्कों के आधार पर ये अनुमान लगाते हैं, जो छः हज़ार तांबे के सिक्के मिलते हैं उसके आधार पर अनुमान लगाते हैं कि मालवों ने है वो इस क्षेत्र के अंदर है वो अपना साम्राज्य स्थापित किया था और वो उनकी जो उनकी उनकी उन, उनका जो जो स्वतंत्रता प्रिय जो दृष्टिकोण था वो इनके सिक्कों के आधार पर झलकता है, क्योंकि सिक्कों पर किसी शासक का नाम नहीं मिलता है, अपितु तो सिक्कों पर विभिन्न सेनापतियों का नाम मिलता है। तो मालवों ने यहाँ पर लंबे समय तक शासन किया, लेकिन उसके पश्चात में क्या है कि जो मालवों ने अपने साम्राज्य विस्तार है उसका करने का प्रयास किया। उनका मानना था कि वो उनका ये सोच था कि वो अपने साम्राज्य को संगठित करें और प्रथम इस जो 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 सदी के अंत तक है मालवों ने अपनी शक्ति को संगठित कर लिया था और मालव नगर को अपनी राजधानी जो बनाई लिया था। लेकिन मालवों ने अपनी शक्ति का द्वितीय शताब्दी के अंदर मालवों ने अपनी शक्ति का और विस्तार करने का प्रयास किया और इसके लिए उन्होंने उनका मानना था कि वो पुष्कर पर अधिकार करें और पुष्कर पर अधिकार आक्रमण जब उन्होंने किया तो पुष्कर पर उस समय उत्तम भद्र है उसका शासन था और उत्तम भद्र का जो मित्र है वो पश्चिम भारत के अंदर जो शक क्षत्रप था नहपान, उसके साथ अच्छी दोस्ती थी, उससे उत्तम भद्र ने सहायता मांगी और जो नहपान है उसने जो उत्तम भद्र को सहायता देने के लिए जो मालवों के विरुद्ध सहायता देने के लिए वो अपने दामाद और ऋषभदत्त को भेजा। और ऐसा उल्लेख मिलता है कि नासिक अभिलेख वगैरह के अंदर ऐसा उल्लेख मिलता है कि जो जो ऋषभदत्त है उन्होंने मालव मालवों को है वो पराजित कर दिया और जो मालवों का अपनी शक्ति विस्तार करने का जो स्वप्न था वो एक तरह से चकनाचूर हो जाता है। और ऐसा नासिक अभिलेख में ये जानकारी मिलती है कि इस अवसर पर है वो नहपान है उसने पुष्कर तीर्थ के अंदर स्नान किया और ब्राह्मणों को वो तीन हज़ार गायें और गाँव भी दान दिए। और यहाँ इस क्षेत्र के अंदर जो अजमेर का जो क्षेत्र है वहाँ पर नहपान के बहुत सिक्के मिलते हैं। तो उन सिक्कों के आधार पर हम ये ये अनुमान लगाते हैं कि ये जो क्षेत्र है वो एक प्रकार से है वो शक क्षत्रपों के अधिकार के अंदर आ गया था। तो अब ये कहना चल ये ये कह सकते हैं कि एक तरह से जो जो मालव अपनी शक्ति का विस्तार कर रहे थे उन शक्ति पर अंकुश लगाने का जो कार्य है या उनकी महत्वाकांक्षा को चकनाचूर करने का जो काम है वो एक प्रकार से है वो शक क्षत्रप है वो नहपान वो करता है। लेकिन इसी समय दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी ईस्वी के अंदर क्या होता है कि जो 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 क्या क्या कहना चाहिए उज्जैन के जो क्षत्रप है जो मालवा के जो क्षत्रप हैं शक है उनका उदय होता है। और वो इस ऐसी स्थिति के अंदर मालव मालव MALAVJANPADA की जो सुरक्षा और स्वतंत्रता पुनः खतरे में पड़ जाती है। और इस समय जो क्षत्रप थे उज्जैन के क्षत्रप जिसमें षष्ठन और रुद्रदामन प्रमुख थे, तो इस क्षेत्र के अंदर क्या है कि टोंक अजमेर और मेवाड़ का जो मध्यवर्ती एरिया उसमें षष्ठन और रुद्रदामन के जो सिक्के वो प्रभुत्व मात्रा में मिलते हैं। तो इसके आधार पर ये अनुमान लगाया जाता है कि जो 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 उज्जैन के क्षेत्र पे उन्होंने भी मालवा को अपने अधीन कर लिया। जूनागढ़ अभिलेख है, रुद्रदामन का जो जूनागढ़ अभिलेख है उसमें भी जानकारी मिलती है कि इस एरिया के अंदर है वो उज्जैन के शक है उनका आधिपत्य था या तो ऐसी स्थिति के अंदर हम ये कह सकते हैं कि मालवों की जो बढ़ती हुई जो महत्वाकांक्षा है, साम्राज्य विस्तार की जो उनकी इच्छा थी, उसका दमन है वो पहले शक क्षत्रपों ने किया, नहपान ने किया और उसके बाद में जो आपका उज्जैन के जो क्षत्रप है उन्होंने उनकी शक्ति को है वो आगे विस्तृत होने नहीं दिया। और एक प्रकार से जो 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 कुषाण शासनकाल के अंदर भी है वो मालव शक्ति को एक तरह से धक्का लगता है। लेकिन तीसरी शताब्दी ऐसा उल्लेख मिलता है कि तीसरी शताब्दी चौथी शताब्दी जो चौथी शताब्दी के अंदर है वो मालव है वो अपनी जो शक्ति है उसको पुनः स्थापित है वो वो करने का प्रयास करते हैं। तो उसका उल्लेख है हमें नंदसा अभिलेख के अंदर है, नंदसा युग अभिलेख के अंदर है वो मिलती है कि इस समय है वो मालवों ने अपनी शक्ति का है वो पुनः संगठित कर लिया था, क्योंकि इसमें जो मालव जो शासक है वो श्री सोम है उसका उल्लेख मिलता है। और जो श्री सोम है वो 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 क्या करता है कि मालवों पर अपना प्रभुत्व स्थापित जो एक, एक जो जो एक तरह से जो जो जयसोम का पुत्र जो जो श्री सोम है वो उसके नेतृत्व के अंदर है वो एक तरह से मालव की जो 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 राज्य है वो अपनी समृद्धि की प्रकाष्ठा पर पहुँचता है या अपनी शक्ति को पुनः स्थापित करने का प्रयास करता है और इस अवसर पर श्री सोम है वो षष्ठी रात्र यज्ञ है उसका संपादन करता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो जो मालव जाति है वो एक प्रकार से अपनी शक्तियों को पुनः संगठित करने का प्रयास करती है, लेकिन ये जो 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 शक्ति है वो ज़्यादा लंबे समय तक है वो स्थापित नहीं रहती है, क्योंकि इसी समय क्या है कि उत्तरी भारत के अंदर है वो गुप्त शक्ति का जो उदय होता है। और क्योंकि जो मालव शक्ति है वो एक प्रकार से शक और कुषाणों के के विरुद्ध जो संघर्ष है उसने लंबे समय तक जारी रखा और एक तरह से अवंती के शकों के साथ भी संघर्ष किया। इससे मालव और शकों की शक्ति वो कमज़ोर हो जाती है और इसी समय इसका इसी समय गुप्त शक्ति है वो एक प्रकार से का उदय होता है और गुप्तों की शक्ति के सामने है वो जो मालव है वो अपनी शक्ति को बनाए रखने के अंदर है वो असफल रहते हैं। और इस समय गुप्त सम्राट था वो समुद्रगुप्त था। तो समुद्रगुप्त की जो प्रयाग प्रशस्ति है जो हरिसेन ने लिखी उसमें ये उल्लेख मिलता है कि समुद्रगुप्त ने अपने जो विशाल साम्राज्य स्थापित किया उसमें विभिन्न क्षेत्रों के प्रति उसने अलग अलग नीति अपनाई और जो पश्चिम की जो आयुजीवी जातियाँ हैं जिसमें योद्धे हैं, मद्रक है, मालव, अर्जुनायन, आमीर, प्राजुन और सनकानिक काक वगैरह थे, खरपरिक वगैरह थे, इनके प्रति है वो एक तरह से जो उन्होंने जो समुद्रगुप्त है उसने सर्वकरदान है, आज्ञाकरण है, प्रणाम और आवागमन है वो की नीति अपनाई। अर्थात इनकी इनके चरित्र को देखते हुए समुद्रगुप्त ने एक बुद्धिमत्ता का परिचय दिया कि उनको इनको इनके राज्यों को अपने साम्राज्य में न मिला करके इनको कहा कि सर्वकरदान आप अनेक प्रकार के कर हैं वो समुद्रगुप्त को देंगे, आज्ञाकरण समुद्रगुप्त की आज्ञा का पालन करेंगे, प्रणाम समुद्रगुप्त के सामने विनीत भाव है वो धारण करेंगे और समय समय पर है आज्ञा आवागमन समय समय पर समुद्रगुप्त की राज्यसभा के अंदर वो उपस्थित होंगे। तो इस प्रकार समुद्रगुप्त ने इनके जो जो स्वतंत्रता जो प्रिय चरित्र है उसको उसने ध्यान में रखा और इसकी इनकी स्वतंत्रता को, इन गणतांत्रिक व्यवस्था को बनाए रखने का प्रयास किया। लेकिन जो जो मालवों की जो जो स्वतंत्र प्रियता है वो ज़्यादा समय तक है वो नहीं रही, क्योंकि समुद्रगुप्त के पश्चात जो हूण है उन्होंने मालव जनपद पर है वो अपना राज्य स्थापित कर लिया। तो इस प्रकार हम कहते हैं कि जो मालव है, जो जनपद है, उन्होंने एक सिकंदर के आक्रमण के प्रतिरोध का, न केवल सिकंदर के आक्रमण का प्रतिरोध किया, अपितु अपनी शक्ति का विस्तार करने के लिए राजस्थान के अंदर एक विशाल क्षेत्र के अंदर है, जिसमें अजमेर और टोंक और जो आपका मध्यवर्ती मेवाड़ का एरिया होता है, वहाँ पर अपना शासन स्थापित किया और वहाँ प्रभुत मात्रा में अपने सिक्के जारी रखे और अपनी गणतंत्रात्मक व्यवस्था बनाए रखने के लिए सिक्कों पर किसी शासक का नाम अंकित नहीं करवाया। लेकिन मालव की जो शक्ति है उसको उ, उस, उ, उसको रोकने का जो कार्य है वो शक क्षत्रप है और उज्जैन के जो शक है उन्होंने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लेकिन जो गुप्त शासक है उन्होंने मालवों को अपने अधीन में किया, लेकिन अपने साम्राज्य का अंग है वो नहीं बनाया, क्योंकि इनके चरित्र के विषय में समुद्रगुप्त है वो जानता था, लेकिन उन्होंने है वो इनकी शक्ति का दमन कर करके इसके साम्राज्य को ख़त्म कर दिया। लेकिन मालव है वो जो राजस्थान के अंदर, जो राजस्थान के इतिहास में मालवों का एक महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि इन्होंने न केवल राजस्थान के अंदर अपना साम्राज्य स्थापित किया, अपितु एक अलग से संवत भी चलाया, जो जिसको मालव संवत कहा जाता है, जिसको कृत संवत भी कहा जाता है और जिसको विक्रम संवत के नाम से भी जाना जाता है। क्योंकि वैसे मालव संवत विक्रम संवत अलग था, लेकिन इनका समय है वो एक ही है, सत्तावन ईसा पूर्व के अंदर है वो मालव संवत प्रारंभ हुआ और प्राचीन भारत में जो विक्रम संवत है उसके उसका प्रारंभ भी सत्तावन ईसा पूर्व है वो माना जाता है। तो जो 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 मालवों ने जो एक नया संवत चलाया जिसको कृत संवत है, मालव संवत है और पहलव संवत है के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा जो मालवों के बारे में जानने का जो एक महत्वपूर्ण जो स्रोत है वो मालव सिक्के हैं। इसके बारे में जानना चाहिए, क्योंकि रेणसे और पूरी पूरी राजस्थान के अंदर है हमें मालव जो गण के सिक्के मिलते हैं और इनका समय वो सेकंड सेंचुरी सेकंड सेंचुरी ईसा पूर्व से सेकंड सेंचुरी ईस्वी तक के इनका समय माना जाता है। ये आकार में यद्यपि गोलाकार हैं और आकार के अंदर छोटे हैं और इनका व्यास है वो बहुत ही आधा इंच के बराबर ही है और इनका वजन भी है वो डेढ़ ग्रेन से दस ग्रेन तक ही है। लेकिन इन सिक्कों पर है वो मालवा ना मालवा नाम जे है वो अंकित मिलता है। तो और और विभिन्न सेनापतियाँ उनके नाम मिलते हैं, शासकों का नाम नहीं मिलता है, विभिन्न सेनापतियों के नाम मिलता है। तो इन सिक्कों से न केवल मालवों के जो साम्राज्य विस्तार है उसकी जानकारी मिलती है, अपितु इन सिक्कों के जो अग्रभाग पर है वो एक विरोधी वृक्ष वृक्ष का चित्रांकन मिलता है और जो पृष्ठ भाग है उस पर सूर्य, सिंह, नंदी और जो जो अग्नि है, सूर्य है आदि का अंकन मिलता है। तो इसके आधार पर एक प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो मालव है वो एक धार्मिक सहिष्णु थे, बौद्ध धर्म है उसको भी उन्होंने संरक्षण दिया और जो वैदिक धर्म की जो परंपरा है उसकी गरिमा है उसको बनाए रखने में भी उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि सिक्कों पर यूप का अंकन है वो मिलता है। और जो क्योंकि जो जो मालव है वो वैदिक जो जो रिचुअल्स है वो संपन्न करते थे और इनके जो सिक्कों पर जो सूर्य, नंदी और सिंह का जो चित्र मिलता है उससे ये अनुमान लगाते हैं कि ये सूर्य की और शिव की और शक्ति की उपासना करते थे। और बोधि वृक्ष का से ये बोधि वृक्ष का जो अंकन है सिक्कों पर जो मिलता है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि मालव है उन्होंने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया और जैन धर्म को भी उन्होंने संरक्षण दिया। तो इस प्रकार जो मालव जो सिक्के हैं वो उन सिक्कों के द्वारा न केवल मा, मा, MALAVJANPADA के जो साम्राज्य विस्तार है, जो साम्राज्य की जो सीमाएँ हैं उनकी जानकारी मिलती है, अपितु मालवों का जो जो एक जो सहिष्णु दृष्टिकोण है और मालव का की जो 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 जो, जो सांस्कृतिक जो जो जीवन है जो उसके बारे के अंदर हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो जो MALAVJANPADA है, जो मालव मालव गणतंत्रात्मक जाति थी, जो आयुजीवी जाति थी, उन्होंने राजस्थान के एक विशेष भाग पर है, अजमेर, टोंक और मध्यवर्ती मेवाड़ पर है, वो एक लंबे समय तक शासन किया और जो जो इनके समकालीन जो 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 जातियाँ थी, वो जो जो साम्राज्य थे उनके साथ उन, उनका संघर्ष रहा और वो, वो अपना अपना चरित्र है वो उनके संघर्ष के अंदर वो हमें दिखाई देता है और इन्होंने मालव संवत वो चलाया और सिक्कों का जो प्रचलन है वो किया। तो इस प्रकार मालव मालवों का राजस्थान के इतिहास के अंदर एक महत्वपूर्ण योगदान है वो माना जा सकता है। Thank you. जय हिंद, जय भारत।